जब भगवान जगन्नाथ पर क्रोधित हो जाती है माँ लक्ष्मी, तोड़ देती है दिव्य रथ। देखे रथयात्रा से जुड़ी रोचक घटना। मान्यता है कि भगवान जगन्नाथ माँ लक्ष्मी के बिना ही बहन सुभद्रा और बड़े भाई बलराम के साथ यात्रा पर निकल जाते हैं। बस इसी बात पर माँ लक्ष्मी क्रोधित हो जाती हैं। हरि अनंत हरि कथा अनंता। विष्णु रूप भगवान जगन्नाथ को जगत का पालन करता माना जाता है। सर्वशक्तिमान भगवान के सहस्त्र नाम हैं। जितने रूप उतनी ही कथाएं प्रचलित हैं। एक प्रसंग रथ यात्रा से जुड़ा है, जब जगत के स्वामी के व्यवहार से क्रोधित होकर माँ लक्ष्मी उनके लिए धाम का द्वार बंद कर देती हैं। अर्धांगिनी के क्रोध के सामने प्रभु की एक नहीं चलती। काफी मान मनोबल होती है। आगे से ऐसी भूल न होने की शर्त पर ही प्रभु को धाम में प्रवेश मिलता है। रथयात्रा के साथ जुड़ी यह परंपरा कालांतर से निभाई जा रही है। ईश्वर की यह लीला काफी रोचक होती है। धुरवा स्थित जगन्नाथ मंदिर के पुजारी कौस्तुभ मिश्रा बताते हैं, दरअसल मान्यता है कि भगवान जगन्नाथ मां लक्ष्मी के बिना ही बहन सुभद्रा और बड़े भाई बलराम के साथ यात्रा पर निकल जाते हैं। बस इसी बात पर मां लक्ष्मी क्रोधित हो जाती हैं। घूरती रथ यात्रा के दिन जब जगन्नाथ स्वामी अपने धाम लौटते हैं तो माता के विरोध का सामना करना पड़ता है। माता की आज्ञा से भाई बलराम और बहन सुभद्रा को तो धाम में प्रवेश करने दिया जाता है, लेकिन जैसे ही प्रभु प्रवेश करने लगते हैं, मंदिर का द्वार बंद कर दिया जाता है। फिर चलता है मान मनोबल का दौर। धुरवा स्थित जगन्नाथ मंदिर में भी यह रस्म निभाई जाती है। यात्रा के तीसरे दिन ही तोड़ देती हैं प्रभु का दिव्य रथ। रथ यात्रा पर नहीं ले जाने से माता का क्रोध सातवें आसमान पर होता है। मां के गुस्से का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि रथ यात्रा के तीसरे दिन पंचमी तिथि को मां लक्ष्मी खुद मौसीबाड़ी पहुंचती हैं और जगन्नाथ स्वामी के दिव्य रथ को तोड़ देती हैं। प्रभु चुपचाप देखते रहते हैं। माता के जाने के बाद फिर से रथ को ठीक करवाया जाता है। धुरवा स्थित जगन्नाथ मंदिर के पुजारी कौस्तुभ मिश्रा के अनुसार पुरी की तर्ज पर यहाँ भी सारा विधान संपन्न होता है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी एक प्यारा सा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर भी ज़रूर करिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हमारा साथ देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने हमारा बहुत साथ दिया, हमें यहाँ तक पहुँचा और हमें आगे भी बढ़ाएंगे इसी आशा और उम्मीद के साथ एक बार फिर से आप सभी को धन्यवाद दिल से।